Hello everyone, my name is Prashant, welcome to newindianera। और, uh, class 12th के सारे बच्चे, class 12th board exam is on February. साल भर कुछ पढ़ा नहीं, अब हो रहा है अंदर से टेंशन, भाई क्या किया जाए, कुछ पढ़ के हुआ नहीं है, कैसे फॉलो किया जाए, कैसे चीजों को हैंडल किया जाए। फियर है अंदर से, डर लग रहा है, पढ़ के कुछ नहीं हुआ है, याद किया हुआ भूल जा रहा है, बड़े बड़े आंसर याद नहीं हो रहे, न्यूमेरिकल्स की तो बात ही छोड़ दो यार, वो तो हमसे ना हो पाएगा। ये सारी चीजें हो रही हैं। तो जिस लाइन में मैंने अभी ये क्वेश्चंस कहे उसी एक टोन से मैं इसका आंसर देता हूं कि ना तो मैंने रीडिंग की चैप्टर की अब तक, ना तो मैंने कभी एक क्वेश्चंस को 20 बार पढ़ने की कोशिश की, ना मैंने कभी एक अच्छे से फॉर्मूले को शिद्दत से मेमोराइज किया और उसका यूज क्या है वो मैंने कभी सीखने की कोशिश नहीं की, ना मैंने कभी अब तक एक भी प्रैक्टिस प्रॉब्लम सॉल्व की, ना मैंने कभी अब तक एक भी टेस्ट सीरीज को ढंग से उसको उस टेस्ट सीरीज के लिए मैंने अभी तक प्रिपेयर नहीं किया, ना मैंने कभी एक टीचर की बात मानी, ना मैंने कभी किसी चीज को शिद्दत से फॉलो किया। है ना इसका आंसर? सच बात है। खैर पास्ट जैसा भी हो उसे लेके हमें कोसना नहीं चाहिए। अब फ्यूचर कैसे अच्छा होगा? तो गाइस 45 डेज की अब प्रॉपर स्ट्रेटजी आखिर कैसे होगी, 45 डेज में आप कैसे धमाका कर सकते हो, किस तरीके से आप बेस्ट बन सकते हो, अपने अंदर के उस अच्छे और सच्चे इंसान को पहचानो, और बिना मेहनत के तो कुछ नहीं मिलेगा। अरे अब तक नहीं किया तो क्या एक भी आंसर याद हुआ? आगे भी याद नहीं होगा, 45 दिन में भी क्या ही याद हो पाएगा अगर नहीं करोगे तो। करोगे तो होगा, नहीं करोगे तो कैसे होगा? सिंपल, ये तुम भी जानते हो और ये सब जानते हैं, बट स्टिल चलो ठीक है। तो class 12th 45 days master strategy. बच्चा पार्टी कभी डरो मत अपने अंदर से, अपने अंदर से डर मत लाओ। पेपर क्या होगा, कैसे होगा, आधा तो आप लोग के अंदर ना ये जो फियर है ना, ये जो डर है, ये जो डर है, ये डर के वजह से आप लोग के अंदर टेंशन आ रहा है। ये जो आपके अंदर डर है ना, ये डर है, ये डर आपके अंदर उस प्रॉब्लम को लेके आ रहा है, और इसी वजह से आपको बड़े आंसर मेमोराइज नहीं होते, क्योंकि स्ट्रेस होता है ना दिमाग में, तो बड़ी-बड़ी चीजें भूल जाती हैं, याद किया हुआ भूल जाता है, बड़े-बड़े न्यूमेरिकल मेन एग्जाम टाइम पे भूल जाता है।
तो एक चिल मारो यार, एकदम कूल रहो। ऐसा सोचो कि ठीक है यार, याद है तो ठीक है, एग्ज़ाम में धमाका मचा के आएँगे, क्या ही होने वाला है, मतलब कौन सा ये बड़ा तीर मारेंगे हम। ठीक है ठीक है, पढ़ लेते हैं, अभी पढ़ता हूं जोर लगा के, और जब पेपर होगा बिंदास लिखूंगा, देखा जाएगा जो होना होगा होएगा। <laughs> तो ऐसे रहना है। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? यस, मतलब एकदम बिंदास, डरने का नहीं। लेकिन हाँ, पेपर तक बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। ये जो टेंशन है तुम्हारे अंदर, ये टेंशन ही तुम्हें पढ़ने के लिए मजबूर करेगा, ये डर तुम्हें पढ़ने के लिए मजबूर करेगा। तो चलो यहां देख लो, इस वक्त 45 डेज है, फरवरी में पेपर होगा। तुम्हें क्या लगता है कि हार्ड वर्क या फिर स्मार्ट वर्क, कौन सी अच्छी चीज है? कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताओ कि हार्ड वर्क करना चाहिए इस टाइम पे या हार्ड या स्मार्ट वर्क करना चाहिए। चलो मैं बताता हूं, मेरे अकॉर्डिंग दोनों बहुत ज्यादा जरूरी है। इस वक्त सिर्फ स्मार्ट वर्क करने से कुछ नहीं होने वाला और सिर्फ हार्ड वर्क करने से भी कुछ नहीं होने वाला, दोनों तुम्हें करना पड़ेगा। तो गाइज मैं तुम्हें बताता हूं 45 डेज की प्रॉपर स्ट्रेटजी। अभी भी समय है, अपने अंदर मेहनत करने की हिम्मत लाओ। 6 से 7 घंटे तुम्हें स्टडी करनी पड़ेगी, वरना भाई ये वीडियो आप लोग के लिए नहीं बनी है, सॉरी। ठीक है, तो 6 से 7 आवर्स की स्टडी अब आपको करनी पड़ेगी। 10 घंटे भी करोगे तो अच्छी बात है, क्योंकि यही तो समय है, पढ़ने का मौसम आया रे, ये पढ़ने का मौसम है, ये किसी शादी को अटेंड करने का मौसम नहीं है। शादी किसी और की हो रही है, मजे कोई और लेने वाला है, और तुम उसकी शादी में जाके पागल जैसे ढंग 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 डांस करने जा रहे हो, अपने भविष्य को दांव में लगा के डांस करने जा रहे हो। वो तो अपनी जिंदगी में मचाने वाला है, शादी हो गई उसकी, और तुम, तुम उसकी शादी में नाचने जाकर के अपनी बर्बादी करने जा रहे हो। मत जाओ, कोई शादी अटेंड मत करो, किसी का फंक्शन अटेंड मत करो। वैसे भी कोरोना बढ़ गया है तो क्या ही करोगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। तो 6 से 7 घंटे 8 घंटे की स्टडी बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है आप लोगों के लिए। प्लीज स्टडी करो। पढ़ाई का मौसम आया है, पढ़ाई का मौसम आया है, इस मौसम में कुछ भी कहीं भी नहीं जाना है, सिर्फ पढ़ाई में फोकस करना है, दैट्स इट। तो पढ़ाई का मौसम आया है, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से। तो 6 से 7 घंटे की स्टडी प्रॉपर घर में बैठ के करो। पढ़ के कुछ नहीं हुआ है, कोरोना बढ़ रहा है, एग्जाम होगी कि नहीं होगी, कैंसिल होगा कि नहीं होगा, ये सब बिल्कुल मत सोचो। जो होना होगा हो जाएगा। किसी कोई और टीचर यूट्यूब में वीडियो बना रहा है, कोई और कह रहा है कि एजुकेशन का ये प्रॉब्लम है, ये है वो है, कोरोना बढ़ रहा है, इन सब में ध्यान मत दो। अच्छे बच्चे इन सब में ध्यान नहीं देते। हम सब एजुकेशन मिनिस्टर नहीं है यूट्यूब के टीचर्स। गवर्नमेंट को जो करना होगा वो हमारे कहने से नहीं करेगी। कैंसिल करना होगा एग्जाम वो कैंसिल कर देंगे, दैट्स इट. पोस्टपोन करना होगा दे विल डू. हम, हमारा कोई मतलब नहीं उससे, हमको सिर्फ तुम्हें अच्छा ज्ञान देना, अच्छी शिक्षा देना, तुम्हें उस एबल उसके लायक बनाना है हमारा काम, दैट्स इट.
तो तुम बस पढ़ाई में फोकस करो एंड दैट्स इट, और कुछ भी चीजों पे फोकस तुम्हें नहीं करना है। सिर्फ तुम्हारे सामने चार किताबें हैं, physics, chemistry, mathematics and biology, सिर्फ उस पर ध्यान दो, दैट्स इट। ओके, तो 45 डेज में 6 से 7 आवर्स की study and practice question, model paper, ये सब कुछ दुकान में मिलता है, नो नीड टारगेट पब्लिकेशन की खरीद लो। class 12th की 21 आती है वो भी ले सकते हो। रिवाइज ऑल द चैप्टर्स, अब तक जितने भी चैप्टर तुमने पढ़ लिए हैं उन्हें भूलने मत दो, क्योंकि बुद्धू तो तुम हो नहीं। एक नॉर्मल एक गंदा सा बच्चा जिसे कुछ नहीं आता होगा वो पीछे बेंच में बैठता है, हालांकि वो गंदा नहीं होता, पीछे बैक बेंचर ही रॉक करते हमेशा। बैक बेंचर क्लास के अंदर कुछ ऐसे बच्चे होते हैं ना जो क्लास के अंदर चुपके से बैठे रहते हैं ऐसा <laughs> और बाहर निकल के उनके अंदर का तांडव शुरू होता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना कि जैसा क्लास में होते वैसे बाहर भी होते हैं, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो क्लास के अंदर Topper रहते हैं और शांत रहते हैं, लेकिन बाहर बहुत फोड़म फाड़ी करते हैं। <laughs> सभी टाइप के बच्चों की मैं बात बताता हूं कि एक चैप्टर तो एटलीस्ट तुमने अब तक पढ़ा होगा ना यार, है ना माय डियर। तो एक चैप्टर अगर तुमने अब तक की स्टडी की है तो प्लीज उसको भूलने मत देना, उसे रिवाइज करो। 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे जाता है, उसे प्लीज भूलने मत दो। अरे किसी चैप्टर को अगर पढ़ने में 4 घंटे लग रहा है मतलब वो तुम्हें चैप्टर नहीं आता है, और वो Board Exam में आएगा तो तुम उसे कैसे हैंडल करोगे? अरे फेल हो जाओगे यार, पेपर होगा तो बारहवीं में फेल हो जाओगे रे बाबा। So revise all the chapters please, revise करो सारे चैप्टर्स को, ठीक है। प्रैक्टिस मोर एंड मोर। चलो अब स्ट्रेटजी की बात करते हैं। प्रैक्टिस और उसे भूलने मत देना, जो याद है उसे भूलने मत देना, क्योंकि याद है तो आबाद है और भूल गए तो बर्बाद है। इस चीज को समझ के रखना अच्छे से। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, अब यहां पे जरा फोकस करते हैं, इंपॉर्टेंट फ्लो क्या होगा तुम्हारा पढ़ने का, एक रोड मैप क्या होगा पढ़ने का, है ना जनाब। तो चलो यहां ध्यान देते हैं थोड़ा सा। चैप्टर स्टार्ट करोगे वन शॉट लाइव से, क्योंकि अब 45 दिन में कोई नए चैप्टर को याद करने की गुंजाइश नहीं है, तुम्हारे पास इतना टाइम ही नहीं बचा। वन शॉट, वन शॉट का लाइव लेक्चर्स हमारे YouTube channel newindianera के अंदर चल रहा है। जस्ट सर्च करो new Indian era, चैनल के अंदर जाओ। 6 दिसंबर को चालू हुआ था। फिजिक्स के 8 से 9 चैप्टर हो गए हैं पढ़ा करके, केमिस्ट्री के 8 से 9 चैप्टर, बायोलॉजी के 4 से 5 चैप्टर, मैथमेटिक्स मैथ्स 1 में 4 चैप्टर खत्म है ही कितने हैं, सब खत्म हो जाएगा अभी दस एक महीने के अंदर। वन शॉट मतलब एक सिंगल वीडियो में पूरे चैप्टर का रिवीजन, और डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स ले रहे हैं यहीं पर लाइव 5 बजे से लेकर के और 7 बजे तक पहला सेशन होता है, फिर 8 बजे से लेकर के रात के 10 बजे तक दूसरा सेशन होता है, लाइव लेक्चर चलता है। तो सारे बच्चे ज्वाइन किया करो, 6 दिसंबर से चल रहा है, फ्री ऑफ कॉस्ट। उसकी notes, test series, model paper सब कुछ दिया जा रहा है। कहां सोए हो अभी तक? थोड़ा जागो और मेहनत करने में ध्यान दो।
ओके, तो वन शॉट ये तुम्हें लाइव लेक्चर्स देखने हैं, फिर मॉडल पेपर सॉल्व करना है और अगेन एक्सरसाइज करनी है। ये जस्ट एक सिंपल रोड मैप है, अभी आगे बताता हूं कैसे स्टडी करनी है। तो मॉडल पेपर मतलब तुम्हें एक मोटा मोटी अंदाजा आ रहा होगा कि one shot then test series देनी है, फिर एक्सरसाइज या पहले एक्सरसाइज देन टेस्ट सीरीज दे दो, तो ऐसे करना है। अब मेन मुद्दे की बात करता हूं, चलो यहां ध्यान दो। सपोज अगर फिजिक्स सब्जेक्ट है, अब ऐसे केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए भी अप्लाई कर लेना है, मैथमेटिक्स में तो डिफरेंट थोड़ा फॉर्मूला और बायोलॉजी में थोड़ी डायग्रामेटिक तरीके से स्टडी करनी पड़ेगी, बट फिजिक्स की बात करते हैं। सबसे पहले चैप्टर को रीड करो एक घंटा, अब ज्यादा टाइम है नहीं, स्मार्ट वर्क करना है, तो एक घंटे में पूरे चैप्टर को ऐसे लब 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 circular motion, uniform circular motion, then then done, खत्म। ऐसे रीड करना है चैप्टर को। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को फटाफट मार्क करो, उसे वहीं याद कर लो, कुछ इस तरीके से तुम्हें करना है, इसे फॉलो करना है। तो read the chapter one hour, okay. Now watch complete one shot, one shot complete watch करना है तुम्हें। वन शॉट की वीडियो सारी रिकॉर्डेड दो दो ढाई ढाई घंटे की पड़ी है, वो दो घंटे ढाई घंटे में पूरा चैप्टर डन हो जाएगा, ये भी सोच लो। और डिटेल में पढ़ाया है विद प्रॉपर नोट्स, वो नोट्स भी टेलीग्राम में फ्री में तुमको डाउनलोड करने को दे दिया है, ले लो जाके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है टेलीग्राम। तो रीड करने के बाद अगर वन शॉट को पूरा देख लोगे ना, तो फिर तुम्हारा पूरा चैप्टर एकदम प्रॉपर तरीके से तुम्हारे माइंड में वो बैठ जाएगा, गारंटी है इसकी, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं, model paper test series solve करना है और इन सारे स्टेप्स को बार बार फॉलो करना है। करोगे कैसे? तो प्लान ये रहेगा कि मान लो पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर एक साथ, मतलब पहले पहला फिर दूसरा करना है। तो पहला चैप्टर तुमने उसको रीड कर लिया, तुमने उसको रीड कर दिया एक घंटा, देन वन शॉट दो से तीन घंटे का रहता है तो वो देख लोगे, और एक्सरसाइज दो घंटे में हो जाएगा। तो तीन दो पांच एक छह सात घंटे आराम से लगते हैं, यही कर भी सकते हो। बहुत ज्यादा दूसरे का सुन के ऐसे बैठो मत, जो बता रहा हूं उसको फॉलो करो शिद्दत से, आगे बढ़ोगे। क्योंकि तुम्हें नहीं लगता कि अगर तुम एक बार रीड करोगे तो पूरा चैप्टर का दिमाग में तुम्हारे बैठेगा एक घंटे में, फटाफट करोगे तो। वन शॉट अगर दो से तीन एक चैप्टर का जाके देखो ना, एक लाख से ज्यादा बच्चे लोग ने देख लिया अब तक, ठीक है, और छह दिसंबर को चालू किया था। तो वन शॉट अगर दो से तीन घंटा देखते हो ना, वन शॉट अगर वीडियो दो से तीन घंटा देखते हो ना, पूरा चैप्टर डिटेल में कवर हो जाता है। और एक्सरसाइज, एक्सरसाइज की अगर बात करूं तो अगर तुम मिनिमम तुम्हें कुछ नहीं पढ़ के हुआ है तो कुछ क्वेश्चंस तो कर पाओगे, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी तो मैंने तुम्हें दिया है, तो उन क्वेश्चंस को जाके एक्सरसाइज के कर सकते हो, उन्हें याद कर सकते हो। तो उन सारे क्वेश्चंस को करो ध्यान से, आराम से छह सात घंटे की स्टडी दिन के चाहिए रहेगी। कॉलेज का काम है उसे थोड़ा इग्नोर मारो, ये पढ़ोगे तो ही जाके रिटन एग्जाम में कुछ कर पाओगे। फिर सेम चीज चैप्टर नंबर टू के लिए भी करनी है, चैप्टर नंबर टू के लिए भी सेम चीज करनी है। और जब दो चैप्टर पढ़ के हो जाएगा तो हम लोग खुद तुम्हें मॉडल पेपर प्रोवाइड करके रखे हैं। अब देखो, समस्या कहां आती है? 6 दिसंबर से जो बच्चा लगातार फॉलो कर रहा है, तो हम लोग दो चैप्टर करा करके एक मॉडल पेपर तुमको ऑलरेडी प्रोवाइड किया, उस मॉडल पेपर का सॉल्यूशन भी दिया। अब जो बच्चा अभी से शुरुआत करेगा वो क्या करेगा, तो उसके लिए रिकॉर्डेड वीडियो पड़ा है। तो 6 दिसंबर का मान लो अब तुमने पहला दूसरा चैप्टर पढ़ा वन शॉट का, तो तीसरा वीडियो कौन सा होगा, मॉडल पेपर सॉल्यूशन का। तो टेलीग्राम में उसी डेट का जाकर के और मॉडल पेपर ढूंढना है, मैंने डाला हुआ है, और वो मॉडल पेपर घर में बैठ के सॉल्व करना है इन दोनों चैप्टर का, एंड देन उस मॉडल पेपर का सॉल्यूशन वीडियो आके यूट्यूब में देख लेना है, मैंने डाल रखा है, लाइन से प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है, तो उसको देख लेना है। और वही तुम्हारे टेस्ट सीरीज हो गया, तुम्हें तुम्हारी औकात पता चलेगी कि तुमने कितनी पढ़ाई की, फिर उसमें तुम गलतियां निकालोगे कि तुम्हारे अंदर ये मिस्टेक से तुम्हें वो ठीक करना है, इस तरीके से तुम्हें स्टडी करनी है। इससे बेस्ट भला क्या हो सकता है जहां तुम्हें खुद की प्रॉब्लम्स को बताया जाता हो। तो ये सब कुछ मैंने प्रोवाइड किया है। तो YouTube channel new Indian era के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी सबके लिए ये प्रोवाइड कराया जा रहा है। Please focus on it and अच्छे से आगे बढ़ो आप सब, ठीक है, प्लीज ध्यान दो। तो ये जो मेथड है इसे फॉलो करो, एक महीना शिद्दत से लगातार अपने सारे फ्रेंड्स में भी प्लीज शेयर करो। अगर शेयर करते हो तो बहुत से बच्चे दिखेंगे तो हमारे अंदर भी इंथुजियाज्म आता है, हम और भी आपको मैराथन क्लासेस फ्यूचर में, MHT CET की क्लासेस फ्यूचर में आपको प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि आप सबका बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो वो सारी चीजें भी मैं आप लोग को डेफिनेटली दूंगा, ठीक है। So please focus on it, बहुत फायदे में रहोगे, ठीक है गाइस। तो जो मैंने कहा है उसे ध्यान दो अच्छे से। अब guys thank you so much for watching this video my dear friends. अगर आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना चाहो तो ये आईडी है, आप मुझे यहाँ पे जाके फॉलो कर सकते हो, जहां पे 32,000 से ज्यादा बच्चे लोग ने मुझे फॉलो करके रखा है। So thank you so much for your love and support. So मिलेंगे किसी ऐसे और प्यारे से अच्छे से वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। आई होप आप सारे one shot sessions, I hope आप सारे model paper solutions, I hope आप सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आई होप आप सारे सारे के सारे जो भी रिवीजन की क्लासेस है सब आप उन्हें देखोगे, मॉडल पेपर सॉल्व करोगे, Telegram group में ज्वाइन करके वहां से सारी नोट्स ले लोगे और उन्हें शिद्दत से पढ़ोगे। डरोगे तो काम नहीं चलेगा, एक प्रॉपर मस्त प्लान करो घर में बैठ के और उसको अच्छे से फॉलो करो और मस्त पढ़ाई करना चालू करो आप, ठीक है। छोटे चैप्टर पहले करो, बड़े चैप्टर बाद में करो और इस तरीके से स्टडी करो, बहुत आगे जाओगे, ठीक है। So thank you so much for watching this video my dear friends, bye bye, take care, bye to all of you.